नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Vijay Vidrohi। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया और अगले 8-10 मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। तो exit poll आ चुके हैं, एग्जैक्ट पोल आने बाकी हैं। exit poll आने से कुछ लोग बल्ले बल्ले उछल रहे हैं और कुछ लोग दुखी होकर घर जाकर बैठ गए हैं। लेकिन ये exit poll है, ये जनादेश नहीं है। जनादेश तो 4 जून को आएगा, जो वास्तव में जन, जनता का आदेश होगा। ये तो कुछ लोग कह रहे हैं फलादेश है। कुल मिलाकर सात टेक अवे क्या है इस exit poll के, ये समझने की कोशिश करते हैं। अगर इस, इस exit poll को सही माने या नहीं माने, और मैं क्यों, मुझे संदेह क्यों हो रहा है वो भी मैं अपनी तरफ से बताने की कोशिश करूंगा। सबसे बड़ी बात है, मुझे लगता है कि ये जनादेश नहीं है, ये फलादेश है। फल मिला इसलिए फल दे दिया गया। इस बात को और ज्यादा स्पष्ट करने की जरूरत नहीं है। सारे चैनल, सारे exit poll एक तरफ और डीबी का exit poll एक तरफ। डीबी इंडिया को सरकार बनते हुए दिखा रहा है और बाकी सारे पोल हैं, पोलस्टर हैं, सारे चैनल हैं, वो एनडीए गठबंधन को सरकार बनाते हुए दिखा रहे हैं। अब दोनों में से कोई एक ठीक हो सकता है, तो क्या डीबी भी ठीक हो सकता है? संभावना तो है, प्रोबेबिलिटी तो है। दूसरी बात है कि एक अजीब सी सिमिलैरिटी नजर आती है, जैसे कि तय हो गया हो कि 350 ले जाना है और एक दो को ने तय कर लिया हो कि 400 को छुआ देना है, तो जैसे तैसे छुआ दिया गया है। अब प्रधानमंत्री ने खुद एक टीवी चैनल के इंटरव्यू में कहा था, भाई 400 वाला जो बात कही थी 400 पार, वो तो bjp विपक्ष को फंसाने के लिए कहा गया था। यानी bjp के narendramodi भी निश्चित नहीं थे, पूरे निश्चिंत नजर नहीं आ रहे थे कि 400 पार जा रही है। वो एक पॉलिटिकल चाल थी, एक चुनावी चाल थी, एक चुनावी रणनीति थी, एक साइकोलॉजिकल वॉर जीतने की स्थिति में थी और जनता के हलक में ये बात उतारने की थी कि बात 272 से तो बहुत ऊपर उठ गई है, वो तो 400 पार तक बात पहुंच गई है और जनता उस हिसाब से वोट दे। तो क्या ये चीजें पलट जाएंगी, कुछ अजब चीजें आ जाएंगी? अब एक और इंटरेस्टिंग चीज है कि सारे जो पोलस्टर हैं उनका वोटिंग परसेंटेज एक जैसा है और वोटिंग परसेंटेज को जो सीटों में कन्वर्ट किया जाता है वो भी एक जैसा है। अब ये अजीब किस्म का, दुर्लभ किस्म का संयोग है, ऐसा होता नहीं है। या तो वोटिंग परसेंटेज वेरी करेगा, अगर वोटिंग परसेंटेज वेरी नहीं करेगा तो सीट का प्रोजेक्शन वेरी करेगा, क्योंकि वोटिंग परसेंटेज के आधार पर सीट का प्रोजेक्शन करना एक बड़ा टेढ़ी खीर है और उसमें बहुत सारे पोस्टर्स का बहुत कम एरर मार्जिन है जिसमें ऊपर नीचे हुए हैं। ज्यादातर का वोटिंग परसेंटेज और सीटों का जो संख्या है वो अजीब तरह से एक नजर आती है, जो अपने आप में होता नहीं है, इसलिए शक हो रहा है। एक और इंटरेस्टिंग बात है, वोट कम पड़ा पिछली बार के मुकाबले। First phase, second phase, third, fourth, fourth phase, fifth phase, सब जगह वोट कम पड़ा, कहीं बराबर का पड़ा, लेकिन मोटे तौर पर वोट कम पड़ा। हालांकि एक करोड़ वोटर बढ़ गए, उसका कमाल है या नहीं है ये तो पता लगेगा चार जून को, और जब अध्ययन होगा तब। लेकिन वोट कम पड़ा, और वोट कम पड़ा लेकिन bjp का वोटर ज्यादा बड़ी संख्या में निकला, क्योंकि वोटिंग परसेंटेज bjp के हक में ज्यादा जाता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत सारे राज्यों में bjp 50 परसेंट क्रॉस कर रही है, बहुत सारे राज्यों में bjp और या कहा जाए एनडीए और इंडिया के बीच में गैप छह परसेंट, आठ परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट का है। अब गौर से सुनिएगा, वोट कम पड़ा, वोटिंग परसेंट वोट कम पड़ा, लेकिन bjp के पक्ष में ज्यादा पड़ा। इतना ज्यादा पड़ा कि bjp Congress के मुकाबले छह परसेंट, आठ परसेंट, दस परसेंट आगे हो गई। फिर बाईपोलर चुनाव, आमतौर पर क्या जाता है कि जहां बाईपोलर चुनाव हो रहा है वहां जिसके पक्ष में वोटिंग ज्यादा हो रही है, छह आठ परसेंट की जो लीड ले जाता है वो सूपड़ा साफ कर देता है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात है कि Congress का या इंडिया गठबंधन का सूपड़ा साफ नहीं हो रहा है। इस हिसाब से तो bjp की, एनडीए की साढ़े चार सौ प्लस सीटें आनी चाहिए थी, और इस हिसाब से इंडिया को किसी भी सूरत में सौ क्रॉस नहीं करना चाहिए था। अगर वो ये चीज सही है जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, तो कुछ ना कुछ गड़बड़ है। दो तीन दुर्लभ किस्म के संयोग हैं जो एक साथ हो गए हैं, ऐसा होता नहीं है। ज्यादा से ज्यादा एनडीए को 410 शायद किसी ने दी हैं सीटें, मुझे ध्यान नहीं, 401, 410 ऐसी सीटें दी गई हैं, और ज्यादा से ज्यादा इंडिया गठबंधन को 201 सीटें दी गई हैं। तो ऐसा होता नहीं है कि एक जोरदार मुकाबला हो, टक्कर का मुकाबला हो, कांटे का मुकाबला हो और बिना लहर का मुकाबला हो और इसमें एक पक्ष 400 पार चला जाए लेकिन दूसरा पक्ष भी 200 के आसपास रह जाए, 50 परसेंट पर रह जाए। फिर वही बात, एक पक्ष को साढ़े चार सौ पार जाना चाहिए था, दूसरे पक्ष को 100 के नीचे आना चाहिए था। ये 200 का आंकड़ा छूता हुआ जो दूसरा पक्ष इंडिया नजर आ रहा है, ये कतई संभव नहीं लगता। या तो 410 वाले में गड़बड़ है या 201 वाले में गड़बड़ है, कुछ ना कुछ गड़बड़ है। एक सवाल रिपोर्टरों से जो ग्राउंड पे घूम रहे थे, मैं तो rajasthan में था, rajasthan में कुछ जगह गया और मोटा मोटा मेरा आकलन था कि Congress ने पांच या छह सीटें और अधिकतम नौ सीटें लाएंगी, और सेफोलॉजिस्ट भी करीब करीब उसी तरफ इशारा कर रहे हैं। लेकिन साथी रिपोर्टरों से जो ग्राउंड पर थे, या तो नब्ज पहचानने में दिक्कत हुई या क्या हुआ कि इतने सारे रिपोर्टर ग्राउंड पे गए, किसी को भी प्रचंड लहर, प्रचंड आंधी, प्रचंड सुनामी ये क्यों दिखाई नहीं दिया? ये तो साफ साफ दिखना चाहिए था। हम आमतौर पर कहते हैं कि अंडर करंट विपक्ष के साथ होता है, सत्ता पक्ष के साथ लहर होती है। तो पहले चरण के चुनाव के बाद लहर नहीं दिखी, दूसरे चरण के बाद लहर नहीं दिखी, तीसरे चरण के बाद लहर नहीं दिखी, चौथे चरण के बाद लहर नहीं दिखी, पांचवें चरण के बाद लहर नहीं दिखी, छठे चरण के बाद लहर नहीं दिखी और सातवें चरण के बाद यानी exit poll में अचानक से भूचाल आ गया, एक तरह से सुनामी आ गई एनडीए गठबंधन के पक्ष में। तो ये चीज थोड़ा गले उतरना थोड़ा सा मुश्किल नजर आता है। सातवीं बात है, जो जो bjp के नेताओं ने कहा, जैसा जैसा कहा, जिस जिस राज्य के लिए कहा, वैसा वैसा होता चला गया। जैसा जैसा पीके ने कहा वैसा वैसा होता चला गया। अंतिम समय में modi जी ने कहा बंगाल में सबसे ज्यादा परिवर्तन होगा, सबसे ज्यादा परिवर्तन बंगाल में हो गया। जो bjp 30 की बात कर रही थी, 30-32 की, वो हो गया। उड़ीसा में कहा बहुत भयंकर एक तरफा जीतेंगे, जीतते नजर आ रहे हैं। आंध्र प्रदेश में कहा बहुत भयंकर ढंग से एक तरफा जीतेंगे, जीतते हुए नजर आ रहे हैं। बड़े कॉन्फिडेंस से कहा कर्नाटक में हम लूज नहीं करेंगे, बहुत कम लूज करेंगे, बहुत कम लूज करते नजर आ रहे हैं। तो ये अपने आप में बड़ी हैरानी की बात है कि जो जो कहा वो वो हो गया और इंडिया ने जो जो कहा वो सब कुछ नहीं हुआ। तो अभी भी खेल खुला हुआ है। 4 जून का असल का जो जनादेश है उसका इंतजार करना चाहिए। फलादेश पर यकीन आप करना चाहें तो करें, मुझे तो यकीन नहीं है। शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल जैसी आकृति, घंटी जैसी आइकन दबा दीजिए ताकि नया वीडियो आए तो तत्काल आपको जानकारी मिल जाए।